Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian medical lecture. Guys नया टॉपिक लेकर आया हूं आप लोग के लिए आईवी फ्लूइड के बारे में पूरी डिटेल देने वाला। आईवी फ्लूइड क्या होते हैं, कितने टाइप से होते हैं, कौन सा आईवी फ्लूइड कौन से डिसीज में लगाते हैं और कौन सा आईवी फ्लूइड में हम कौन सा इंजेक्शन डाइल्यूट करते हैं, कैसे देते हैं, सारी चीज़ें, बहुत सारा टॉपिक है ये, सब डिस्कस करने वाला हूँ मैं यहाँ पे। स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले इंट्रो डिस्कस करेंगे। गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक बार चैनल को विजिट करके देखो, बहुत सारे एमसीक्यू भी डले हुए, थ्योरी भी है, सब चीज़ें आपको मिल जाएगी मेडिकल के, आप किसी भी फील्ड से हो चाहे, ठीक है। देखो आईवी फ्लूइड क्या होते हैं समझो। Full form of IV fluid is intravenous fluid. IV fluid का फुल फॉर्म क्या होता है? Intravenous fluid. इंट्रावीनस का मतलब होता है जो कि डायरेक्टली नसों के अंदर डाला जाए, वेन के अंदर इंटर करवा दिया जाए, ठीक है। आईवी फ्लूइड को इंट्रावेनस फ्लूइड भी कहा जाता है। इन्हें सीधे डायरेक्ट वेन के अंदर यानी कि शिराओं के अंदर डायरेक्टली डाला जाता है, जिसे आईवी फ्लूइड, तरल जिसे हम लोग आईवी फ्लूइड जिसे हम लोग कहते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? सबसे पहले नंबर पे आता है Ns. Ns का मतलब होता है Normal saline. क्या होता है, कितने परसेंट Ns होता है, क्या क्या पाया जाता है, कंपोजिशन है, कितना परसेंट देना चाहिए व्यक्ति को, आगे डिटेल से डिस्कस करूंगा। पहले टाइप समझ लो। Ns Normal saline जिसे हम लोग कह रहे हैं, DNS Dextrose Normal Saline, ठीक है, Dextrose Normal Saline जिसे कहते हैं, RL, RL को बोलते हैं Ringers's lactate solution, और D5, D10, D25 solution और मैनिटोल। देखो जरूरी नहीं है कि आप लोग किसी स्पेसिफिक रीजन की वजह से इसको पढ़ोगे। देखो ये पढ़ोगे तो आपको मेडिकल का नॉलेज होगा, ठीक है। एक एक चीजें आप लोग को समझना है, इसलिए मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि Ns क्या होती है, सलाइन क्या होती है, DNS क्या होती है, रिंगर्स फ्लूइड क्या होता है, इनका फुल फॉर्म, कंपोजिशन, डोज वगैरह सारी चीजें डिस्कस करूंगा। एक पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है गाइस। I hope कि आप लोगों ने स्क्रीनशॉट लिया होगा। मैं आगे बढ़ता हूँ यहाँ से। सबसे पहले एक एक, जैसे कि मैंने बोला एक एक करके डिस्कस करूंगा। सबसे पहले Ns यानी कि Normal saline के बारे में बात करते हैं। Normal saline में सबसे पहले उसके कंपोजिशन यानी कि उसके अंदर Normal saline जिसके ऊपर Ns लिखा रहता है, कुछ इस तरह की बोतल जो रहती है, इस तरह की बोतल जो रहती है, इस बोतल में क्या क्या पाया जाता है वो कंपोजिशन समझो। 0.9% NaCl sodium chloride 100 ml की बोतल। देखो इसमें बोतल तो 100 ml की बोतल भी आती है, 500 ml की भी आती है और 1000 ml की भी बोतल आती है। देख रहे होगे डायग्राम में, ये 100 ml की है, ये 500 यानी कि आधा लीटर की बोतल है, ये एक 1000 ml यानी कि एक, एक लीटर की बोतल है। तो ये तीनों बोतल आती है। तीनों बोतल को कब चढ़ाना है ये मरीज की कंडीशन, मरीज की डिसीज पे निर्भर करता है। मैं आगे बढ़ बताऊंगा आपको डिटेल से, समझो। Ns Normal saline इसका फुल फॉर्म होता है। इसके अंदर कुछ नहीं होता, केवल 0.9% NaCl। NaCl क्या होता है भैया?
Normal saline, NaCl का मतलब होता है सोडियम क्लोराइड, ये नमक का पानी इसे हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है, नमक का पानी इसे बोल सकते हैं क्योंकि इसमें NaCl पाया जाता है, हल्का सा सॉल्टी होता है ये, ठीक है। ये चीज या-, याद रखना कि चाहे वो 100 एम एल की बोतल हो, 100 एम एल की हो या 1000 एम एल की हो, इसमें जो कंसंट्रेशन उसकी परसेंटेज होता है वो होता है zero point nine percent, zero point nine percent sodium chloride पाया जाता है इस बोतल के अंदर। स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से आगे बढ़ जाता हूं मैं, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो गाइस, आगे बढ़ता हूं। NS Normal saline जिसे कहते हैं, Normal saline जो होती है, ये Normal saline के इसके यूज क्या है, आप इसको का-, जो होता है यूज जो होता है कैसे करते हो। सबसे पहला होता है dehydration. यदि कोई व्यक्ति डिहाइड्रेटेड है, डिहाइड्रेटेड का मतलब होता है पानी की कमी आ जाना। अब भैया पानी की कमी क्यों आ जाती है? पानी की कमी लूज मोशन हो गया, वोमिटिंग हो गया, कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा धूप में काम कर रहा है, हीट स्ट्रोक हो गया, तो गर्मी ज़्यादा से अपनी बॉडी का लॉस हो जाता है पानी का, और हमें पानी कम पीते हैं तो बॉडी में पानी की कमी आ जाती है। बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जैसे बताया वोमिटिंग हो गया, डायरिया हो गया, और भी बहुत सारे रीज़न इसके हो सकते हैं। उसमें हम लोग NS का यूज़ करते हैं। वुंड वॉशिंग, घाव धोने के लिए। गाइस ये इसमें क्या होता है, देखो NS होता है और इसके अलावा कोई अदर कंपोनेंट नहीं होता जो कि डिस्टिल वाटर में डिजोल्व रहता है। ये खा, ये जो नॉर्मल पानी होता है इसमें थोड़ी रहता है, और कभी गलती से ये पानी व्यक्ति को इंट्रावेनस चढ़ा भी मत देना क्योंकि उसका पीएच अलग होता है और इसमें जो डिस्टिल वाटर, वाटर होता है, आसुत जल जिसे हिंदी में कहते हैं, इसका जो पीएच होता है न्यूट्रल होता है, एसिड सॉरी ना तो एसिड होता है ना बेस होता है, बीच का मेंटेन न्यूट्रल होता है और उसमें N S, अ, NaCl घुला हुआ रहता है, ठीक है। तो उस वजह से वो दे, तो जितने भी घाव वगैरह होते हैं, जैसे किसी को वुंड हो गया, चोट लग गई, उसको पहले हम लोग NS से क्लीन कर लेंगे, धो लेंगे, ताकि उसके ऊपर कोई ऑर्गेनिज्म हो या डस्ट हो या कुछ पार्टिकल हो तो वो साफ हो जाए। तो हम लोग इसका इस्तेमाल कब करते हैं, वुंड वॉशिंग के लिए। वुंड मतलब घाव को धोने के लिए। During the, uh, sorry dilution of injection, जैसे कि मैं आपको फेब्रिन, फेब्रिन बताऊं, फेब्रिन एक इंजेक्शन आता है, पैरासीटामोल ही रहता है वो भी, वो बहुत गाढ़ा आता है, ऑयली आता है, उसको डायरेक्टली मरीज को नहीं चढ़ा सकते, बहुत गाढ़ा रहता है वो, उसको पहले पानी में डिसोल्व करते हैं फिर लगाते हैं। जैसे बहुत सारे इंजेक्शन आपने पाउडर फॉर्म में देखे होंगे, उसको डिजोल्व करते हैं, NS में डिजोल्व करते हैं, Normal saline में मिलाते हैं और मनुष्य को यानी कि व्यक्ति को जो पेशेंट है उसको चढ़ा दिया जाता है। क्लियर हुआ? तो वुंड वॉशिंग के लिए और मेंटेनिंग वाटर बैलेंस, डेफिनेटली शरीर का जो वाटर बैलेंस है, पानी का जो बैलेंस होता है, उसको बनाने के लिए हम लोग NS का इस्तेमाल करते। I hope कि आपको यूज समझ में आए होंगे। Dehydration, wound washing, dilution of injection और मेंटेनिंग वाटर बैलेंस, इन चीज़ों के लिए हम लोग इसको यूज करते। स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, फिर आगे बढ़ता हूँ।
ठीक है, आगे बढ़ता हूँ। NS Normal saline जो होता है उसका डोज क्या है, उसको कितनी मात्रा में आपको मरीज को देना होगा। डोज देखो, dose of normal saline is completely depend on patient condition in disease. देखो डोज है Normal saline को कितना देना है या मरीज की अवस्था पे निर्भर करता रहता है। ठीक है, मरीज कैसा है, उसको कितनी जरूरत है फ्लूइड की, कितना ज़्यादा डिहाइड्रेटेड हुआ है, कितना लूज मोशन लगा हुआ है, कितने दिनों से लगा हुआ है, उसको कौन सी बीमारी है, इसके ऊपर उसकी क्वांटिटी निर्भर करती है कि भैया इसको एक बोतल चढ़ाना है, दो बोतल चढ़ाना है, तीन बोतल चढ़ाना है। अलग अलग मरीजों को अलग अलग लगता है। क्लियर हुआ? पर फिर भी 2000 से 3000 एम एल यानी कि 2 से 3 लीटर 24 घंटे के अंदर हम पेशेंट को दे सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। ठीक है, मरीज को लगभग 2000 एम एल से 3000 एम एल यानी कि 2 से 3 लीटर के समथिंग मरीज को हम लोग ये फ्लूइड दे सकते हैं। नोट, इसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण एक चीज़ आपको समझना जरूरी है, यदि किसी व्यक्ति को ब्लड प्रेशर की समस्या है तो उसे Normal saline नहीं देना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसमें रहता है NaCl। NaCl का मतलब सोडियम क्लोराइड। और आपने देखा है यदि किसी का बीपी डाउन हो रहा हो तो बोलते हैं नमक शक्कर का घोल पी ले, बीपी बढ़ जाएगा। ठीक है, तो यदि किसी व्यक्ति को बीपी की समस्या है, ब्लड प्रेशर की समस्या है और आप, आपने उसको Ns चढ़ा दिया बेचारे को, ठीक है, हो सकता है उसका बीपी ज्यादा हो रहा हो और आपने Ns चढ़ा दिया तो वो क्या हो गया, हाइपर चला गया बेचारा, हाइपर टेंशन में हो गया ना, और ज्यादा उसका बीपी बढ़ जाएगा। उस कंडीशन में हमें कभी भी Ns नहीं देना चाहिए। पहले देख लेना है मरीज को बीपी तो नहीं है, ब्लड प्रेशर तो नहीं बढ़ा हुआ है, बीपी की कोई समस्या तो नहीं है। यदि ब्लड प्रेशर की कोई प्रॉब्लम हो तो उस व्यक्ति को हम लोग को Ns नहीं चढ़ाना चाहिए, Ns हमें बिल्कुल नहीं देना चाहिए, इसको डिनाई करना चाहिए। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये नोट बहुत इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान रखना। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। क्लियर हुआ? आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट जो बोतल आती है हमारी वो होती है DNS, dextrose normal saline. Dextrose normal saline composition. अब ये Dextrose क्या है भैया? Dextrose एक शुगर है, शक्कर होती है। हमने कार्बोहाइड्रेट पढ़े हैं, उसमें पढ़ा था हमने glucose, fructose, maltose, lactose, dextrose, उसी तरह से वहां पर Dextrose भी था। ठीक है, फ्रक्टोज नॉर्मल शुगर होती है फल फ्रूट के अंदर। इसी तरह से जो Dextrose होती है ये भी एक प्रकार कार्बोहाइड्रेट का ये शुगर होती है। कंपोजिशन, इसमें कितनी Dextrose पाई जाती है? 0.9% सोडियम क्लोराइड तो डिस्टिल वाटर में रहेगा ही सही, पर उसके साथ में कुछ एडिशनल चीजें भी रहेगी जिससे कि Dextrose, उसमें 5 ग्राम Dextrose मिलाया जाता है। दो तरह की बोतल आती है, 500 एम एल मेनली तो 500 एम एल की होती है, 500 एम एल की बोतल आती है, 1000 एम एल यानी कि 1 लीटर की आती है। ठीक है, तो ये दोनों बोतलों को हम लोग यूज करते हैं। डिपेंड करता है पेशेंट कैसा है, उसको कितना फ्लूइड देना है। ठीक है, तो आप लोग बेसिक चीजें ध्यान रखो कि जो कंपोजिशन होता है, जो DNS का जो कंपोजिशन, Dextrose नॉर्मल saline, DNS, dextrose normal saline. इस Dextrose Normal Saline में आपसे पूछे क्या पाया जाता है, भैया नमक का पानी होता है। कितने परसेंट सोडियम क्लोराइड होता है? 0.9%। मतलब उस Ns में इनने 5 ग्राम Dextrose और डाल दिया, थोड़ा मीठा कर दिया उसको, तो क्या बन गया? DNS बन गया। क्लियर हुआ? इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। इस तरह की बोतल आती है आपकी DNS की, कांच की, कांच की पैकिंग भी आती है, कांच में भी मिलती है, ऐसे भी मिलती है, दोनों तरह से मिलती है आपको, ठीक है। आगे बढ़ता हूं। Dextrose Normal Saline का यूज क्या होता है, आप इसका यूज कहाँ कहाँ कर सकते हैं? डिहाइड्रेशन, जब हमारे शरीर में पानी की कमी हो गई तब हम यूज कर सकते हैं। हाइपरटेंशन, यदि बीपी बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है तो उसकी सॉरी हाइपरटेंशन, यदि ब्लड प्रेशर कम हो तो उसको बढ़ाने के लिए, ठीक है। यदि किसी का बीपी कम हो गया हो तो उसको बीपी के थोड़ा सा इंक्रीज करने के लिए, हाइपर में नहीं, हाइपर मतलब ज़्यादा बीपी रहेगा उसके ऊपर से आप DNS चढ़ा दोगे तो बेचारे का और बीपी बढ़ जाएगा। पर हमको क्या चढ़ाना है? DNS कम बीपी वाले मरीजों में। यदि किसी को बीपी कम हो गया, सडनली बीपी की नॉर्मल डाउन, नॉर्मल लेवल से डाउन हो गया, तो हम लोग उसमें DNS दे सकते। To treat insulin shock, treat insulin shock मतलब जैसे कि कोई इंसुलिन शॉक हो गया हो, इंसुलिन शॉक मतलब वो इंसुलिन बन ही नहीं रहा हो, बहुत कम बन रहा हो, कुछ प्रॉब्लम हो गई हो, तो सडनली उसे DNS दे देंगे। DNS देने से क्या होगा, शुगर जाएगी शरीर में तो मेरा पेंक्रियास रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो उस कंडीशन में भी हम लोग DNS, DNS मरीज को दे सकते हैं। इन एक्सीडेंटल कंडीशन, यदि किसी व्यक्ति को एक्सीडेंट हो गया है, एक्सीडेंट वगैरह रोड पे देखा, ब्लड लॉस हो गया, फ्लूइड लॉस हो गया, पानी की कमी हो गई, शुगर डाउन हो गया, ब्लड निकलेगा तो सब कम होगा, शुगर भी कम हो गया बेचारे का, है ना, बीपी भी कम हो गया, फ्लूइड की कमी हो गई, उस कंडीशन में हम मरीज को क्या दे सकते हैं, DNS दे सकते हैं। क्लियर हुआ? जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो इसके यूज का कि DNS का हम लोग यूज कहाँ कहाँ पे कर रहे हैं। डिहाइड्रेशन में हाइपो, देखो गाइस यहाँ पे एक मिस्टेक मैंने की हुई है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर कम होना, ये गलत है, क्योंकि हाइपर मतलब होता है ज्यादा। ये हालांकि मेरी गलती है, मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ इस चीज को, हाइपर मुझसे जल्दी जल्दी में टाइप हो गया, ये हाइपोटेंशन है। हाइपो का मतलब कम, बीपी कम हो जाना, ब्लड प्रेशर कम हो जाने पर। वो मैंने यहाँ हिंदी में सही लिखा है कम, बट ये हाइपर टेंशन कर दिया। हाइपर का मतलब ज्यादा होता है, जबकि ये गलत है, इसको हाइपोटेंशन, आप प्लीज इसको करेक्ट कर लीजिएगा, I accept my mistake, ठीक है। आगे बढ़ता हूं। डोज ऑफ DNS, DNS को कितनी मात्रा में देना है, सेम बात है। Quantity of dextrose normal saline is depend on patient condition और डिसीज। मरीज की Dextrose Normal Saline कितनी देना है या मरीज की अवस्था पे निर्भर करता है, मरीज को कौन सी बीमारी है उस पर निर्भर करता है, एवं उसकी बीमारी पर, मरीज को कौन सी बीमारी है, क्या उसकी कंडीशन है, कितना फ्लूइड लॉस हुआ है, उसको कितने फ्लूइड की जरूरत है, उस पर निर्भर करता है कि हमें उसको कितना फ्लूइड देना होगा। क्लियर हुआ गाइस? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो।
इसके बाद एक चीज और बता दूं, देना कितना है, 2500 से 3000 एम एल तक 24 घंटे में मरीज को चढ़ा सकते हैं हम लोग, ठीक है। 2500 से 3000 एम एल तक मरीज को देते हैं। नोट, एक महत्वपूर्ण बात इसमें लिखी हुई है, जैसे कि Ns में मैंने बोला था कि भैया उसको जिसका बीपी बढ़ता है उसको नहीं चढ़ाना चाहिए, इसी तरह से जिसका शुगर के मरीज हो उसे Dextrose Normal saline नहीं देना चाहिए। शुगर की बीमारी, यदि बेचारे का शुगर पहले से ही ज़्यादा है, पता लगा उसको आपने पाँच परसेंट शुगर यानी कि DNS में कितना परसेंट शुगर होता है, पाँच परसेंट Dextrose होता है, चढ़ा दिया और बेचारा हाइपर में चला गया, हाइपर ग्लाइसेमिया हो गया। ग्लाइस हाइपर ग्लाइसेमिया का अर्थ होता है कि जब शुगर की मात्रा रक्त में ज़्यादा बढ़ जाए और यूरिन में ज़्यादा बढ़ जाए तो क्या होता है, ये आप मुझे कमेंट करके बताओ जरा कि यूरिन में अगर ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो उसे क्या नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो शुगर के मरीजों में Dextrose नहीं चढ़ाना चाहिए क्योंकि उसका शुगर बेचारे का बढ़ जाता है, उसको प्रॉब्लम होने लगती है। तो समझ में आया डोज कितना देना है, मरीज की अवस्था पर निर्भर करता है, पर फिर भी हम उसको पच्चीस सौ से तीन हजार एम एल तक चौबीस घंटों में चढ़ा सकते हैं। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ रहा हूं मैं। RL, अब दूसरा आता है आपका रिंगर्स लैक्टेट। ये रिंगर्स लैक्टेट क्या होता है, इसमें क्या पाया जाता है? It is mixture of electrolyte, समझना क्वेश्चन को, it is mixture of electrolyte which is present, in which present sodium chloride, potassium chloride, sodium lactate. जो RL होता है, रिंगर्स लैक्टेट फ्लूइड इसका नाम होता है। इस बोतल में इलेक्ट्रोलाइट का मिक्सचर होता है, सोडियम पोटेशियम पाए जाते हैं। क्या क्या होता है, सोडियम क्लोराइड होता है, पोटेशियम क्लोराइड होता है, सोडियम लैक्टेट इसके अंदर, ये सारे कंपोजिशन से मिलकर हम लोग क्या बनाते हैं, RL Ringer's lactate fluid. Clear हुआ? जब मरीज को इलेक्ट्रोलाइट की कमी हो गई, बहुत ज़्यादा वाटर लॉस हुआ और इलेक्ट्रोलाइट उसके कम हो गए, तब हम लोग ये फ्लूइड देते हैं। क्लियर हुआ? इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। अब देखो यूज ऑफ RL, RL का आप कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो, यूज कहाँ कहाँ पर होगा। डिहाइड्रेशन, बेचारे को पानी की कमी हो गई, सोडियम की कमी हो गई, बहुत सारे लेवल कम हो गए उसके इलेक्ट्रोलाइट के। इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस, इलेक्ट्रोलाइट की कमी हो जाने पर, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस का मतलब होता है जब इलेक्ट्रोलाइट की बहुत ज़्यादा कमी हो गई हो। ड्यूरिंग द सर्जरी, किसी भी सर्जरी के दौरान यदि किसी व्यक्ति को सर्जरी वगैरह हुई है तब भी हम लोग ये दे सकते हैं, ठीक है। सर्जरी के समय ब्लड लॉस होता है बेचारे का, ब्लड लॉस होगा तो ब्लड लॉस की कंडीशन में इलेक्ट्रोलाइट कम हो जाएंगे, इलेक्ट्रोलाइट कम हो जाएंगे तब भी हम लोग दे सकते हैं। बर्निंग कंडीशन, जब व्यक्ति जल जाता है, बहुत सारे बर्निंग केसेस आपने देखे होंगे, कोई व्यक्ति जल गया तो उसको RL दिया जाता है क्योंकि जलने पर उसके शरीर में इलेक्ट्रोलाइट की मात्रा बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, तो RL रिंगर्स लैक्टेट फ्लूइड उसको दिया जाता है। न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, यदि कोई बच्चा बेचारा बहुत ज़्यादा कुपोषित है, कुपोषण है, बच्चों में कुपोषण है, तो RL उसे दिया जाता है, ठीक है, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी पे। हाइपोटेंशन, यदि ब्लड प्रेशर कम होने पर, यदि किसी व्यक्ति का बीपी बहुत कम हो गया हो तब भी हम लोग ये दे सकते हैं।
It is suitable for diabetic patient. ये डायबिटिक मरीजों में भी देखो, समझो कोई मरीज आया, उसको शुगर की बीमारी है और उसका फ्लूइड लेवल भी कम है, समझो शुगर की बीमारी है, शुगर उसको बढ़ रहा है और उसको पानी की कमी है, डिहाइड्रेशन भी है और शुगर भी है, तो आप ऐसा नहीं है कि डिहाइड्रेशन की कमी में हमने आर DNS और Ns दिया था तो वही चढ़ा दो, नहीं, उनको हम लोग रिंगर्स लैक्टेट फ्लूइड दे सकते हैं ताकि इसमें शुगर नहीं पाया जाता है, तो ये मरीज की कंडीशन को सूटेबल कर देगा। तो it is suitable for diabetic patient में दिया जा सकता है। जल्दी से इसका यूज वाला आप एक स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट आता है dose of RL. Ringer's lactate fluid का कितना डोज मरीज को देना होता है, ये dose of RL is depend on completely disease और कंडीशन पे ही निर्भर करता है। मैं ऐसे नहीं बता सकता आपको कितना फ्लूइड देना है। हो सकता है बेचारे को कम फ्लूइड की जरूरत हो आपने 3 लीटर चढ़ा दिया, हो सकता है किसी को ज़्यादा की जरूरत हो आपने 500 एम एल ही चढ़ाया। तो मैं पहले मरीज को देखूंगा, मरीज का असिस्ट करूंगा, उसके बाद उसको दूंगा क्या कितनी मात्रा में उसको RL देना है। क्लियर है? फिर भी 500 से 1000 एम एल तक उसको RL यानी कि रिंगर्स लैक्टेट फ्लूइड दिया जाता है 24 घंटों के अंदर में। जल्दी से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। Dextrose, अब आता है आपका D5, जो मैंने बोला था ना D5, D10 और D25, ये तीनों बोतलें आती हैं, इनमें शुगर की मात्रा है। ये देखो समझाता हूँ, जो D5 आती है, D5 के अंदर 5 ग्राम Dextrose 100 ml के अंदर होता है। 100 ml की एक बोतल आती है, उसके अंदर कितना होता है, 5 ग्राम ग्लूकोज पाया जाता है। और अगर वो D5 की बोतल 1000 ml की है तो, तो उसमें 500 ml, 100 ml में 5 ग्राम ग्लूकोज है, ठीक है। उस हिसाब से आप आइडिया लगा लो कितना ग्राम ग्लूकोज उसमें रहेगा। क्लियर हुआ? इसी तरह से आपको 100 ml की एक बोतल में 10 ग्राम ग्लूकोज भी डाला जाता है। किसी की शुगर बहुत ज़्यादा कम है तो उसे D10 दे दो, किसी की शुगर बिल्कुल हाइपो में चला गया है तो उसको D25 दे दो। D25 से एकदम शुगर बढ़ जाती है, एकदम इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो याद रखना कंपोजिशन कि D5, D10, D25। D का मतलब होता है Dextrose, इस तरह की बोतल आती है, D5 की दी हुई है, इसी, इसी तरह से इसके आगे D10, D25, मतलब ये कंसंट्रेशन दी हुई है भैया कि इसमें कितनी कंसंट्रेशन होती है। D5 में 5 ग्राम, 10 में 10 ग्राम और 25 में 25 ग्राम। क्लियर हुआ? 100 ml की बोतल की बात कर रहा हूं मैं। क्लियर हुआ? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूं। यूज कहाँ कहाँ करते हैं? डिहाइड्रेशन, जब पानी की कमी हो गई तब भी उसको D5 वगैरह दे सकते हैं। वीकनेस, यदि व्यक्ति को बहुत कमजोरी लग रही है तब भी दे सकते हैं। डिजीनेस, बहुत ज्यादा व्यक्ति को चक्कर वगैरह आ रहे हैं तब भी D5 वगैरह दे सकते हैं। पर ये शुगर के मरीजों को नहीं दी जाती है, ये चीज आप लोग ध्यान रखना भैया, ठीक है। डोज 2000 से 3000 ml 24 घंटे में हम लोग मरीज को दे सकते हैं, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना, बेसिक है ये। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूं मैं।
अब आता है आपका मैनिटोल सॉल्यूशन। इस तरह की आपकी बोतल आती है। ये मैनिटोल बहुत इंपॉर्टेंट, इसको समझ लो आप लोग। This is the type of diuretic solution. It is means it increase the volume of diuretic, मतलब होता है यूरिन की मात्रा अधिक हो जाना, यूरिन की मात्रा बढ़ा देना। यदि किसी व्यक्ति के शरीर में पानी की बहुत ज्यादा मात्रा बढ़ गई हो, पानी भर गया हो, तो उस पानी को कहाँ से निकालोगे? यूरिन से ही निकालोगे ना। तो ये डायूरेटिक सॉल्यूशन है, इसको चढ़ा दो मरीज में, तो मरीज इतनी यूरिन करेगा, इतनी यूरिन करेगा कि उसके शरीर से पानी की कमी हो जाएगी। कोई व्यक्ति है, पानी की बढ़ोतरी हो गई, इसमें पानी ज्यादा हो गया, तो मैनिटोल सॉल्यूशन दे दो, मैनिटोल से ज्यादा यूरिन करेगा, यूरिन निकल जाएगी। कंपोजिशन, इसमें 20 ग्राम मैनिटोल 100 एम एल की एक बोतल आती है, 100 एम एल की बोतल में 20 ग्राम मैनिटोल पाया जाता है। स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैनिटोल क्यों देते हैं? मैनिटोल डायूरेटिक में देते हैं। डायूरेटिक में मतलब डायूरेटिक सॉल्यूशन होता है ये। डायूरेटिक सॉल्यूशन मतलब किसी की यूरिन कम निकल रही हो तो यूरिन को बढ़ाने के लिए, यूरिन आउटपुट कम हो गया हो तब भी देते हैं। आगे बढ़ता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, ठीक है। देखो अब ये चीज ध्यान रखना है, जिसमें कोई बहुत ज्यादा डिटेल से मैं पढ़ा नहीं रहा हूँ आप लोगों को। नॉर्मली 20 ग्राम होता है, कब कब देना है, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। Thank you for watching your Indian medical lecture.